आइए अब हम जानते हैं ठोस उत्प्रेरकों की कुछ प्रमुख विशेषताओं को। जैसे कि हमने जाना, अभी तक हमने देखा है कि जो ठोस अभिकारक होते हैं वो अभिक्रिया में उपयोग नहीं, इनका उपयोग नहीं होता है ना, यानी कि ये कंज्यूम नहीं होते। तो अभि ठोस अभिकारकों की जो सबसे पहली विशेषता है वो यही है कि ये अभिक्रिया में यूज नहीं होते, यानी कि पूरी अभिक्रिया के दौरान ये अपने द्रव्यमान तथा रासायनिक संगठन के रूप में बिल्कुल वैसे ही अभिक्रिया के पश्चात हमें प्राप्त हो जाते हैं जैसा कि हम इनका उपयोग करते हैं। इसके बाद दूसरी जो विशेषता है वो ये कि कोई भी उत्प्रेरक, ये ठोस उत्प्रेरक जो अग्र एवं पश्च अभिक्रिया, यदि अभिक्रिया उत्क्रमणीय प्रकार की है तो ये अग्र और पश्च अभिक्रिया को समान रूप से उत्प्रेरित करते हैं। और यहाँ पर हम देखेंगे इसी के साथ जो तीसरी विशेषता है वो ये है कि ये साम्यावस्था को ये शिफ्ट या विस्थापित नहीं करते हैं। साम्यावस्था जो है वो वहीं पर रहती है। साम्यावस्था हम उसे कहते हैं किसी भी उत्क्रमणीय अभिक्रिया में जबकि अभिकारक तथा उत्पाद की जो सांद्रता में परिवर्तन होता हुआ हमें दिखाई नहीं देता है। तो साम्यावस्था वही रहती है, लेकिन चूंकि ये अभिक्रिया को तेज कर देते हैं, अभिक्रिया को गति प्रदान करते हैं, इसलिए साम्यावस्था समय से पहले उत्प्रेरक की उपस्थिति में साम्यावस्था पहले प्राप्त हो जाती है, लेकिन साम्यावस्था शिफ्ट नहीं होती है। इसके बाद हम देखें जो अगला गुण है ठोस उत्प्रेरकों का, वो ये कि ये बहुत ही थोड़ी मात्रा में भी ये काफ़ी असरदार होते हैं, यानी कि इनकी बहुत ही थोड़ी मात्रा की आवश्यकता हमें उत्प्रेरण के लिए होती है। उदाहरण के तौर पर यदि हम देखें, जब हाइड्रोजन परऑक्साइड का विघटन किया जाता है प्लैटिनम उत्प्रेरक की उपस्थिति में, तो यहाँ पर जल बनता है तथा ऑक्सीजन गैस बाहर निकलती है। वहाँ पर जो हम प्लैटिनम उपयोग करते हैं वह प्लैटिनम धातु का अमाउंट होता है केवल 10 की घात ऋण आठ मोल पर लीटर। तो इतनी कम मात्रा में ही ये जो उत्प्रेरक हैं वो काफ़ी असरदार होते हैं। इसके अलावा एक और विशेषता है उत्प्रेरकों की, वो ये कि ये एक्टिवेशन एनर्जी, वास्तव में जो इन उत्प्रेरकों के द्वारा हमने पिछले अध्याय में भी पढ़ा है कि उत्प्रेरकों के द्वारा जो अभिक्रिया को सक्रियता प्रदान की जाती है वो इसी सिद्धांत पर है कि ये जो एक्टिवेशन एनर्जी है उसको कम कर देते हैं, है ना। एक्टिवेशन एनर्जी जैसे कि हमने जाना वो कम से कम ऊर्जा होती है जो किसी अभिकारक के अणुओं को प्राप्त करनी आवश्यक होती है, तभी वह उत्पाद में परिवर्तित हो सकता है। उदाहरण के तौर पर हम यहाँ पर हाइड्रोजन परऑक्साइड का उदाहरण ही ले सकते हैं। जब हम उत्प्रेरक का उपयोग नहीं करते हैं तब यहाँ पर जो एक्टिवेशन एनर्जी होती है वह होती है 76 किलो जूल पर मोल। लेकिन जब यहाँ पर हम प्लेटिनम उत्प्रेरक का उपयोग करते हैं तो उसके द्वारा एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर दिया जाता है और ये हो जाती है सक्रियण ऊर्जा केवल 57 किलो जूल पर मोल। और चूँकि एक्टिवेशन एनर्जी कम हो गई है इसलिए अधिक से अधिक अभिकारक के अणु इस एनर्जी बैरियर को आसानी से पार कर लेते हैं और हमें जल्दी तथा अधिक मात्रा में उत्पाद प्राप्त हो जाते हैं। तो इस तरह से हम देखें कि ये सभी जो ठोस उत्प्रेरक हैं उनकी सामान्य विशेषताएं हैं। इसके अलावा ठोस उत्प्रेरकों की कुछ और भी महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं, उसमें दो प्रमुख हैं। एक है इनकी सक्रियता। जो ठोस उत्प्रेरक होते हैं इनकी सक्रियता या इस बात पर निर्भर करती है कि इनका जो रसा रसाशोषण यानी कि केमिसॉर्प्शन कितनी प्रबलता से हुआ है, क्योंकि जब ये सरफेस पर मजबूती से जाकर बंध बनाएंगे तभी इनके बीच जो अधिशोषित होंगे मजबूती से, तभी इनके बीच जो माध्यमिक उत्पाद बनना तय होता है या माध्यमिक उत्पाद बन पाता है। इसके अलावा तथा ये भी बात है कि बहुत ज़्यादा प्रबलता से भी इन्हें नहीं अधिशोषित होना चाहिए, क्योंकि यदि बहुत ज़्यादा प्रबलता से ये अधिशोषित हो जाएंगे तो फिर आसानी से जो उत्पाद बना है वह अधिशोषण सतह को छोड़कर निकल नहीं पाएगा और इस वजह से जो आने वाले अभिकारक अणुओं के लिए जो अवेलेबल क्षेत्र है, स्थान है, वो कम पड़ जाएगा और इस तरह से जो रासायनिक अभिक्रिया की दर है वो कम हो जाएगी। यदि हम हाइड्रोजनीकरण अभिक्रिया का उदाहरण लेकर देखें तो ये देखा गया है कि जो हाइड्रोजनीकरण की क्रिया को उत्प्रेरित करने में खासकर संक्रमण धातुएं काफ़ी अच्छी उत्प्रेरक होती हैं। यहाँ पर हम देखें कि आवर्त सारणी में समूह पाँच से लेकर समूह ग्यारह तक के जो तत्व हैं इनकी सक्रियता काफ़ी अधिक होती है। विशेषकर हम देखें, जब भी आप देखेंगे कि हाइड्रोजनीकरण की क्रिया हो रही है तो हमें निकिल, प्लैटिनम, पैलेडियम यही धातुएं ज़्यादा उपयोग में होती दिखाई देती हैं, क्योंकि इनकी सरफेस पर ये बहुत अच्छी तरह से हाइड्रोजन तथा अन्य अणुओं को अधिशोषित करने की क्षमता रखती हैं।
इसके अलावा यहाँ पर हम देखें कि जो इनकी प्राय देखा जाता है कि जो उत्प्रेरक होते हैं वो अभिक्रिया को सक्रियता प्रदान तो करते हैं, लेकिन किसी रासायनिक अभिक्रिया को प्रारंभ नहीं कर पाते। लेकिन इसके भी कहीं-कहीं पर अपवाद हैं, क्योंकि हम देखें कि जब हम हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस दोनों को मिलाकर, दोनों को मिलाते हैं सामान्य ताप पर 25 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर, तो इनके बीच कोई अभिक्रिया नहीं होती है। लेकिन जैसे ही यदि हम इनके मिश्रण में एक प्लेटिनम का तार डाल दें तो वैसे ही जल बनता है और काफ़ी ये एक्सप्लोसिव होता है, विस्फोटक रूप से ऊष्मा बाहर निकलती है। तो इस तरह से कहीं-कहीं पर हमें अपवाद भी देखने को मिलते हैं जहां पर उत्प्रेरक की सक्रियता हमें दिखाई देती है। इसके बाद जो दूसरी विशेषता होती है, महत्वपूर्ण विशेषता है उत्प्रेरकों की, वो है वर्णात्मकता या चयनात्मकता या सेलेक्टिविटी। ये कहेंगे किसी भी उत्प्रेरक की चयनात्मकता या सेलेक्टिविटी किसी अभिक्रिया को दिशा देकर एक विशेष उत्पाद बनाए जाने की क्षमता है, जबकि उन्हीं परिस्थितियों में भिन्न-भिन्न उत्पाद बनाना संभव है। उदाहरण के लिए यदि हम देखें कि हम हाइड्रोजन गैस तथा कार्बन मोनोऑक्साइड गैस से प्रारंभ करके देखें तो यहाँ पर हम देखेंगे कि भिन्न-भिन्न उत्प्रेरक उपयोग करने पर हमें भिन्न-भिन्न उत्पाद प्राप्त होते हैं। जैसे कि यदि हम कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस की जब हम क्रिया कराएं और उत्प्रेरक के तौर पर हम निकल धातु लेते हैं तो हमें उत्पाद के रूप में मीथेन गैस तथा प्राप्त होती है तथा जल प्राप्त होता है। लेकिन इसी इन्हीं अभिकारकों यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस को लेते हुए ही यदि हम उत्प्रेरक बदल दें, यदि हम कॉपर धातु तथा zinc oxide chromium oxide bed उत्प्रेरक के तौर पर उपयोग करें तो हमें जो उत्पाद मिलता है वो पहले की तुलना में बिल्कुल अलग मिलता है और हमें मेथेनॉल प्राप्त होता है। इसी तरह से यदि हम इन्हीं अभिकारकों को लेकर केवल कॉपर धातु उत्प्रेरक के तौर पर उपयोग में लाते हैं तो हमें एक तीसरे प्रकार का उत्पाद प्राप्त होता है और वह होता है फॉर्मेल्डिहाइड। इस प्रकार हम देखते हैं कि उत्प्रेरक का कार्य काफी विशिष्ट होता है। एक उत्प्रेरक किसी एक अभिक्रिया के लिए उत्प्रेरक के तौर पर कार्य कर सकता है तो वही उत्प्रेरक किसी दूसरी अभिक्रिया को उत्प्रेरित करने में असमर्थ भी होता है।
इसी प्रकार का एक और वर्णात्मक उत्प्रेरण होता है, आकार वर्णात्मक उत्प्रेरण, जिसे हम जिओलाइट के उदाहरण के द्वारा समझते हैं। वह उत्प्रेरकी अभिक्रिया जो कि किसी उत्प्रेरक के रंध्रों के आकार या उनकी संरचना तथा अभिकारकों के अणुओं के आकार एवं आकृति पर निर्भर करती है, आकार वर्णात्मक उत्प्रेरण कहलाती है। यहाँ पर हम देखें कि जो जिओलाइट होते हैं उनकी संरचना मधुमक्खी के छत्ते के आकार की होती है और ये बहुत ही अच्छे आकार वर्णात्मक उत्प्रेरक होते हैं। यदि हम इनकी संरचना देखें तो ये सूक्ष्म रंध्रीय एल्यूमिनो सिलिकेट्स होते हैं, जिसमें कि जो सिलिकेट की जो संरचना होती है हम जानते हैं, इसमें सिलिकेट की जो त्रिविमी संरचना होती है, जिसमें कि आप देख रहे हैं कि एक सिलिकॉन परमाणु चार ऑक्सीजन परमाणुओं से घिरा होता है। इस त्रिवि त्रिविम संरचना में यहाँ पर कहीं-कहीं पर सिलिकॉन के जो परमाणु हैं वह एल्यूमिनियम के परमाणुओं के द्वारा प्रतिस्थापित हो जाते हैं और इस प्रकार हमें एल्यूमिनियम, ऑक्सीजन, सिलिकॉन इस प्रकार की, इस प्रकार का ढांचा प्राप्त होता है, जिसे हम एल्यूमिनो सिलिकेट कहते हैं। यहाँ पर जिओलाइट में होने वाली जो अभिक्रियाएं हैं वह अभिकारकों के कणों के आकार एवं आकृति के साथ-साथ जिओलाइट के जो कैविटीज हैं, उनकी रंध्र हैं, उनकी संरचना पर भी निर्भर करती हैं। वैसे तो जिओलाइट प्रकृति में पाए जाते हैं, लेकिन विशेष आकार की रासायनिक अभिक्रियाओं या अधिशोषण अभिक्रियाओं को संपन्न करने के लिए जिस प्रकार के अभिकारक होते हैं, उनके कण, कणों का साइज होता है, उनका आकार होता है, उसी के आधार पर उन्हीं के आकार के रंध्रों के आकार के जिओलाइटों का संश्लेषण भी किया जाता है। आजकल हम देखें तो पेट्रो रसायन उद्योग जो है वहाँ पर जिओलाइटों का बहुत अधिक उपयोग होना लग गया है, जहाँ पर जिसका एक उदाहरण है जेड एस एम फाइव। यहाँ पर ये एक बहुत ही अच्छा उत, उत, वर्णात्मक उत्प्रेरक होता है, जिसमें कि इसका उपयोग हाइड्रोकार्बनों के भंजन या जिसे हम कहते हैं क्रैकिंग या पायरोलिसिस तथा समावयवीकरण के द्वारा विभिन्न प्रकार के हाइड्रोकार्बन्स प्राप्त किए जाते हैं, हाइड्रोकार्बनों का मिश्रण प्राप्त किया जाता है और फिर इन्हें सीधे ही पेट्रोल यानी कि गैसोलीन में परिवर्तित किया जाता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो जिओलाइट है उसका आकार वर्णात्मक उत्प्रेरण की वजह से पेट्रो रसायन में काफ़ी अधिक महत्व है।